नमस्कार, आप देख रहे हैं Jawab Toh Dena Padega और आपके साथ मैं Vijender Solanki. आज विश्व पर्यटन दिवस और विश्व के मानचित्र पर पर्यटन को लुभाने वाली गुलाबी नगरी हो, सूर्य नगरी हो, झीलों की नगरी हो, स्वर्ण नगरी हो, सात अजूबों का शहर हो, आदिवासी परंपराओं का संभाग हो, एक ऐसा प्रदेश जहाँ दुर्ग और दुर्गा दोनों को देखने पर्यटन आते हैं, रेत और पानी दोनों देखने पर्यटन आते हैं, पक्षी और पशु दोनों देखने पर्यटन आते हैं, संस्कृति और सभ्यता देखने पर्यटन आते हैं। लेकिन कोरोना की गुस्ताखी ने पर्यटन को दो साल की सजा सुनवा दी। बीस लाख से ज्यादा प्रत्यक्ष और परोक्ष लोगों को बेरोजगार कर दिया, दो हजार करोड़ से ज्यादा का नुकसान करा दिया, दो हजार से ज्यादा छोटी बड़ी पर्यटन इकाइयाँ बंद हुई, तो सौ से ज्यादा अंतर्राष्ट्रीय, राष्ट्रीय और राज्य स्तरीय प्रोग्राम कोरोना निगल गया। पैलेस ऑन व्हील्स जो शाही ट्रेन है वो ट्रैक पर आ ही नहीं पाई। लेकिन अब कोरोना का कोहरा छट रहा है और पावनों की पैर मरुभूमि पर नजर आने लगे हैं। हालाँकि ट्रेंड थोड़ा बदला है, अब लोग नेचर Tourism और वाइल्ड लाइफ Tourism की तरफ ज्यादा बढ़ रहे हैं, मंदिरों की तरफ ज्यादा बढ़ रहे हैं। लेकिन क्या अब नई पर्यटन नीति Tourism के लिए बूस्टर डोज की तरह काम करेगी? आज बात इसी मुद्दे पर। कोरोना को भूलकर अब आगे बढ़ने का वक्त है। पर्यटन प्रदेश की अर्थव्यवस्था की रीढ़ की हड्डी है और राज्य सरकार इस रीढ़ की हड्डी को मजबूत करने में लगी है। जी हां, ease of travelling in Rajasthan theme पर नई पर्यटन नीति जारी की जा चुकी है। आज पर्यटन विश्व पर्यटन दिवस के मौके पर नए पर्यटन सत्र का जोरदार और औपचारिक आगाज हो चुका है। मेडिकल Tourism, धार्मिक और यहां तक कि ग्रामीण पर्यटन में अब लोग आकर देख सकेंगे कि वेशभूषा क्या है, ग्रामीण परिवेश क्या है। जरा इस रिपोर्ट को एक बार देखिए और उसके बाद बेहद खास पैनल हमारे साथ मौजूद हैं जिनसे हम हर उस मुद्दे पर बात करेंगे जो Rajasthan में पधारो म्हारे देश इसको आकर्षित करें। Rajasthan को पर्यटन का पायोनियर कहा जाता है। बीते अठारह महीने से देश दुनिया में कोरोना के चलते कितनी समस्याएँ सामने आई वो किसी से छिपी नहीं है।
प्रदेश का संपन्न और समृद्ध पर्यटन ढांचा कोरोना के चलते चरमरा गया। पर्यटन उद्योग हाशिए पर आ गया। अरबों रुपए का नुकसान, लाखों लोग बेरोजगार, हॉकर, वेंडर, गाइड्स, हस्तशिल्प उद्योग, लोक कलाकारों पर रोजी रोटी का संकट। हालांकि संवेदनशील मुख्यमंत्री Ashok Gehlot ने पर्यटन ढांचे को दोबारा खड़ा करने के लिए विभाग के जिम्मेदार अफसरों और विशेषज्ञों के साथ बैठक कर नई पर्यटन नीति लाने के निर्देश दिए। मुख्यमंत्री Ashok Gehlot ने दिए निर्देश, बिजनेस फ्रेंडली Tourism अट्रैक्शन से लवरेज नीति बनाने के निर्देश। पर्यटन राज्य मंत्री गोविंद सिंह डोटासरा की अगुवाई में जुटी टीम, प्रमुख सचिव गायत्री राठौर, निदेशक निशांत जैन की टीम ने तैयार किया ड्राफ्ट। खुद मुख्यमंत्री Ashok Gehlot ने जारी की नई पर्यटन नीति। नई नीति में आइकॉनिक मॉन्यूमेंट्स और हेरिटेज क्षेत्र पर फोकस, नई स्पेशल हेरिटेज गांव तैयार करने, क्राफ्ट गांव तैयार करने पर जोर, मरु पर्यटन, adventure tourism, wild life and eco tourism, travel tourism, सांस्कृतिक पर्यटन, क्राफ्ट व्यंजन पर्यटन, mines tourism, weekend gateway tourism, धार्मिक पर्यटन, शादी पर्यटन, ग्रामीण और फिल्म पर्यटन के लिए प्रावधान, पुष्कर मेला, डेजर्ट फेस्टिवल, कुंभलगढ़, बूंदी उत्सव की नई सिरे से ब्रांडिंग, पर्यटन इकाइयों के भू रूपांतरण के मामलों में सिंगल विंडो सिस्टम शुरू, पैलेस ऑन व्हील्स को छोटे मार्ग पर चलाने का प्रावधान ताकि घरेलू पर्यटकों को भी शाही ट्रेन में करवाई जा सके यात्रा, ट्रैवल ट्रेड से जुड़े विभिन्न स्टेक होल्डर्स को रियायत देने की कोशिश, लोक कलाकारों और हाथी महावतों को नगद सहायता भी शामिल। अब नई पर्यटन नीति के बाद विदेशी पर्यटकों के आगमन का सबको इंतजार है ताकि पर्यटन उद्योग को और मजबूती मिल सके। कुल मिलाकर कहा जा सकता है कि मुख्यमंत्री के निर्देश के बाद पर्यटन ढांचे के विकास के प्रयास किए जा रहे हैं। इससे उम्मीद जगी है कि नए पर्यटन सत्र में कोविड 19 से जूझ रहे पर्यटन उद्योग को नई ताकत जरूर मिलेगी। Nirmal Tiwari, first India news, Jaipur. लेकिन सवाल यही है कि क्या नई पर्यटन नीति और नए टूरिज्म पॉइंट Rajasthan के पर्यटन को पंख लगा देंगे? इस मुद्दे पर बात करने के लिए बेहद खास पैनल हमारे साथ मौजूद है। हमारे साथ मौजूद है आरटीडीसी के पूर्व अध्यक्ष और कांग्रेस के बड़े नेता राजीव अरोड़ा जी, हैंडीक्राफ्ट इंडस्ट्री से जुड़े हुए सज्जन सिंह शेखावत जी, होटल इंडस्ट्री से जुड़े हुए Sanjay Kaushik ji, tour and travel industry से जुड़े हुए महेश शर्मा जी, गाइड एसोसिएशन से जुड़े हुए मदन सिंह राजपुरा जी, हेरिटेज होटल मालिक साबिर खान जी हमारे साथ हैं। इन सबको आप मास्टर इन वन कह सकते हैं, जो एक्सपर्टीज रखते हैं अपने अपने एक तरीके से जिसमें डील करते हैं। लेकिन हमारे साथ जुड़े हैं जैको पॉल भी, निर्मल तिवारी जी हमारे सहयोगी भी हमारे साथ जुड़े हुए हैं। राजीव अरोड़ा जी, शुरुआत में आपके साथ करना चाहूंगा क्योंकि सर Rajasthan की अर्थव्यवस्था में एक बड़ा हिस्सा या कहें कि रीढ़ की हड्डी Tourism है। जो नई नीति आई है इसको ऐसे समझे कि खेत खलियान से लेकर और आलीशान पैलेस ऑन व्हील्स तक अब सब कुछ Tourism है, उसको किस तरीके से दिखाया जाए और पर्यटक को वहां तक कैसे पहुंचाया जाए, बस यही नीति है।
बहुत अच्छी बात आपने कही। Engine of economic growth Rajasthan में आर्थिक विकास की धुरी है तो पर्यटन है। एकमात्र ऐसा क्षेत्र जो लगभग 15 प्रतिशत इस प्रदेश की इकोनॉमी के अंदर कंट्रीब्यूट करता हो, हज़ारों लाखों लोगों को रोज़गार देता हो। सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि इसके लिए कोई आपको बहुत बड़ा नया इन्वेस्टमेंट करने की आवश्यकता नहीं है। हमारी कल, कला, संस्कृति, हमारी धरोहर, हमारे तीज त्यौहार इस प्रदेश के अंदर अगर डॉर्मेट्री में रहने वाले के लिए पचास सौ रुपये में कमरा मिलता है तो यहाँ पे रामबाग पैलेस, उदय विलास, सूर्यगढ़ और जोधपुर के बड़े बड़े होटल उम्मीद भवन जैसे होटल भी हैं। तो हर पॉकेट को सूट करने वाला टूरिज़्म और हर टेस्ट को सूट करने वाला टूरिज़्म, जिसके अंदर घना की बर्ड सेंचुरी से लेकर सरिस्का की हम बात करते थे और आजकल तो झालाना जयपुर के अंदर बहुत पैंथर दिख रहा है, किले, महल, मंदिर, तीर्थ स्थान जिसमें पुष्कर हो, ओसियाँ हो, ख्वाजा साहब की दरगाह हो, कोई क्षेत्र ऐसा नहीं है।
जी।
उदयपुर जो झीलों की नगरी है, तो इतना सम्मिश्रण पूरे देश में किसी दूसरे जगह नहीं मिल सकता। और जब भी कोई किसी भी शहर में कोई माता अपने बच्चे को बात करती है किसी राजा और राजकुमारी की या किसी महल और किले की, तो आपके मानस पटल के ऊपर जो चित्र आता है वो होता है Rajasthan का। तो ऐसे हम धन संपदा पे बैठे हुए हैं जिसका दोहन भी होना चाहिए, उससे यहाँ के लोगों को रोज़गार भी मिलना चाहिए। इस प्रदेश में अगर कोई भी व्यक्ति गरीबी की रेखा से नीचे है तो वो ऊपर आ सकता है जिस दिन पर्यटन बढ़ जाएगा। और माले है, ऑस्ट्रिया है, इटली है, स्पेन है, ऐसे पूरे बहुत सारे देश हैं जिनकी अर्थव्यवस्था का 30 प्रतिशत तक Tourism से आता है।
जी।
तो निश्चित रूप से Rajasthan की जो नई पर्यटन नीति आई है और आने वाला जो समय है, मुख्यमंत्री जी ने पहली बार 500 करोड़ रुपए का बजट एक विज्ञापन के लिए, एक प्रचार के लिए, मार्केटिंग के लिए, Tourism के लिए दिया है।
जी।
जब से Rajasthan बना है आज तक किसी मुख्यमंत्री ने इतना बड़ा बजट नहीं दिया।
जी।
और कोरोना के समय में जब हमको एक डर था कि किसी के इन्फेक्शन ना हो जाए, किसी को इन्फेक्शन छू नहीं जाए, हम पर्यटन क्षेत्र से पर्यटक बन के जाएं, इन्फेक्शन अपने घर में नहीं लिया है।
जी।
ऐसे समय में जब बहुत सारी पर्यटन इकाइयाँ बंद हो गई, लोगों ने बड़ी तकलीफ सही है, ऐसे समय आवश्यकता है मल्लम लगाने की, ऐसे समय आवश्यकता है प्रोत्साहन देने की।
जी।
और मुझे पूरा विश्वास है कि आज मुख्यमंत्री जी जो विश्व पर्यटन दिवस है उसकी शुभकामना देंगे, उसके साथ पर्यटन के क्षेत्र में जुड़े हुए सभी स्टेक होल्डर्स के लिए कुछ ना कुछ तोहफा भी आने वाला है।
ठीक ठीक है सर, क्योंकि एक बार मैं सभी गेस्ट को इन्वॉल्व कर लूं डिबेट के अंदर। सज्जन सिंह शेखावत जी, हैंडीक्राफ्ट इंडस्ट्री से आप जुड़े हुए हैं, कठपुतलियां। Rajasthan में जिंदा करती है, उद्योग को जिंदा करती है। सर, क्या बीते 18 महीने में जो खोया उसको अगले 18 महीने में दोगुना किया जा सकता है? नीति उस तरीके का कुछ करती है?
देखिए, हैंडीक्राफ्ट जो है अपने Tourism की, जैसे पूरे इंडिया के अंदर एक इकोनॉमी की जान है, हैंडीक्राफ्ट भी अपने आप को बहुत इम्पोर्टेंट आत्मा बता सकते हैं।
जी
Tourism, अगर टूरिस्ट किसी चीज़ के लिए आकर्षित होता है, आ, महल और हवेलियाँ, गांव, ये कल्चर, ट्रेडिशन, तो हैंडीक्राफ्ट इसमें एक बहुत बड़ा अहम हिस्सा अपना निभाता है। इन बीते कई सालों कोरोना टाइम के अंदर हैंडीक्राफ्ट को बहुत ही आघात हुआ है, क्योंकि छोटे काम करने वाले, लघु उद्योग वाले जितने रहे हैं, इनको किसी तरीके का कोई सहयोग या प्रोत्साहन या कोई सहायता ऐसी पहुंची नहीं है डायरेक्ट रूप से उनको, क्योंकि इसमें सभी लोग इस तरीके से हैं नहीं कि किसी ने अपना काम रेगुलर, क्योंकि सब अपना हाथ से बनाया हुआ काम करते हैं, जाते हैं डायरेक्ट कैश करते हैं, किसी ने कोई अपना वो फर्म ज़रूरी नहीं होता कि वो रजिस्टर्ड के किया हुआ हो तो किसी ना किसी तरीके।
जी,
और ये काम ऐसा है कि आ, सभी जनरेशन टू जनरेशन या फिर कोई प्रॉपर किसी को रुचि हो उस तरीके से जाने के लिए, तो इसके लिए कोई वो नहीं बना हुआ, किसी जैसे एक छोटी फैमिली ने कोई काम करने का बना रखा है।
जी जी, ठीक है। लेकिन सज्जन सिंह जी, मैं मैं हमेशा इस चीज में विश्वास रखता हूं कि बीत गई सो बात गई, आगे की सुध ले। जो बीत गया सर उस पर अफसोस करने से कुछ होगा नहीं।
आगे जी
अब जो स्वर्णिम वक्त आ रहा है उसको वापस ऊपर उठाने का वक्त आ रहा है, नई नीति आ रही है, उसमें बेहतर आपको क्या दिखाई दे रहा है?
सर, बेहतर तो ये जैसे ही Tourism चालू हो जाएगा, होप सब है, बहुत उम्मीदें हैं। जैसे ही Tourism के एक्सपेक्ट हम करते हैं, काफ़ी समय से काम रुका हुआ है जो बढ़ेगा, लेकिन उसके लिए कुछ गवर्नमेंट की, सरकार की कुछ पॉलिसीज़ होनी चाहिए।
जी
उसके लिए एक प्लेटफॉर्म होना चाहिए जहां पे हर परिवार अपना काम डायरेक्ट अपने आप को प्रेजेंट कर सके, उसकी रेगुलरिटी उसके, और उसको दोबारा से शुरुआत करने के लिए कुछ प्रोत्साहन किसी तरीके से एक कोई बनाना चाहिए उसके लिए कुछ।
जी, ठीक है, ठीक है, इस पर बात करेंगे। लेकिन होटल इंडस्ट्री से हमारे साथ संजय कौशिक जी हैं। संजय कौशिक जी, एक दौर वो भी कोरोना में देखा जब जो होटल के कमरे थे उनमें जाले लग गए थे, चदरें साफ नहीं हो रही थी क्योंकि पूरे तरीके से लॉकडाउन था। जो काम करने वाले थे उनको घर भेज दिया गया था, वो खुद घर चले गए थे। ये हालात सुधर रहे हैं?
देखिए, मैं पहली बार बता दूं, मैं होटल इंडस्ट्री से नहीं होकर मैं टूर ऑपरेटर हूं, लेकिन होटल इंडस्ट्री हमारा पार्ट एंड पार्सल है, उसके बिना पर्यटन का आ, सपना भी नहीं किया जा सकता।
ठीक है, ठीक है,
लेकिन हाँ, ये सच है कि पिछले 18 महीने में जो पर्यटन की जो बदहाली हुई है, हिंदुस्तान में नहीं, देश और दुनिया में सारी जगह पर्यटन को सबसे बड़ा जो सेटबैक या सबसे बड़ी जो जो कहते हैं आ, कहते हैं आघात जो झेलना पड़ा है, पर्यटन को झेलना पड़ा है। लेकिन जो गया, जैसा आपने भी कहा था कि जो बीत गई सो बात गई, लेकिन आने वाला जो टाइम है मेरे ख्याल से एक अक्टूबर से नया सीजन शुरू हो जाता है। जैसे पर्यटन का उद्योग, जो पर्यटन उद्योग में कैलेंडर होता है एक अक्टूबर से, जो एक अक्टूबर आने वाली है, तो मुझे पूर्ण विश्वास है कि आज शाम को जो मुख्यमंत्री जी की एक मीटिंग हो रही है, अभी भी ऑन हो गई है, मुझे वहाँ जाना था, लेकिन यहाँ मैं ये कहना चाहता हूँ मुख्यमंत्री जी की तरफ से आज कुछ अच्छी घोषणाओं की संभावना है हर क्षेत्र के, जैसे राजीव भाई साहब भी कह रहे थे।
जी। आप ही बता दीजिए सर, क्या घोषणा चाहिए, क्या पता आपकी, आप जो कहें वही पूरा हो जाए।
मैं देखिए बहुत सारी चीज़ें हैं, जितनी वो जितना मांग सकते हैं वो हर चीज़ मांगते हैं। हम तो खाली कटोरा है आज की तारीख में Tourism के पास, जो कुछ देंगे it will be an add on.
जी।
तो मैं तो कहता हूँ कि जो भी कुछ भी जो भी सुविधाएं हो सकती हैं, मैं, मैं, मैं अपनी तरफ से कह सकता हूँ कि सरकार को, मुख्यमंत्री महोदय को घोषणा करनी चाहिए कि विजिट Rajasthan ईयर, जैसे अभी जो एक अक्टूबर से आने वाला जो तीस सितंबर है उसको विजिट Rajasthan ईयर, या कोई ऐसी ऐसी कोई योजनाएं चलानी चाहिए जिससे हमारे जो प्रतिद्वंदी राज्य हैं, अभी आने वाला जो छः सात महीने हैं उसमें देशी पर्यटक ही आएंगे, विदेशी नहीं आएंगे।
जी। जी।
तो देशी पर्यटकों में बहुत भयंकर कंपटीशन है, उससे जूझने के लिए सरकार को कुछ एक नीतिगत और बढ़िया,
ठीक है, नहीं लेकिन एक अक्टूबर से तो अंतर्राष्ट्रीय उड़ानें भी शुरू हो जाएंगी सर।
सर वो तो अभी हो जाएंगे, लेकिन उड़ान होते ही थोड़ी आ जाएंगे पर्यटक। और इतनी तादाद में अभी जैसा थोड़ी देर पहले अभी आप बात चल रही थी कि पाँच लाख वीज़ा अनाउंसमेंट कर दिया, पाँच लाख जो अगर वीज़ा मिल भी जाते हैं तो ऊँट के मुंह में जीरा ही जैसा है।
ठीक है जी।
लेकिन फिर भी चलिए जो भी है, तो मुझे लगता है कि सरकार से बहुत सारी अपेक्षा है और मुझे लगता है कि मुख्यमंत्री जी का एक बहुत अच्छा विजन है राजीव भाई साहब, और मैं काफ़ी डिस्कशन करते रहता है।
जी ठीक है
मुझे लगता है कि आज कुछ अच्छा होने वाला है और जो आने वाला सीजन है वो जो क्या अंधियारी रात के बाद एक उजाला और एक नया सूरज उगने वाला है मेरे हिसाब से।
जी। ठीक ठीक है।
मैं वेरी पॉजिटिव हूँ।
महेश शर्मा जी, महेश शर्मा जी सर, क्योंकि बहुत सी चीजें ऐसी हैं जो टूर एंड ट्रैवल सीधे पर्यटन से जुड़ा हुआ है और एक तरीके से कह सकते हैं कि लाइफलाइन की तरह काम करता है। कुछ नए पैकेज, कुछ आकर्षित पैकेज इस तरीके के बनाए जा रहे हैं कि ज्यादा से ज्यादा पर्यटक कम से कम आगे की तरफ आए, पैसा कम बच जाए, ज्यादा से ज्यादा लोग आए, क्योंकि अगर एक बार एक आदमी Rajasthan आ गया तो वो फिर सबको फायदा पहुंचा कर जाएगा।
जी बिल्कुल, मैं आपकी बात से सहमत हूँ कि अच्छे पैकेज बनाने चाहिए। और Rajasthan में सिर्फ किले और महल ही नहीं है। आज Rajasthan जो है, आप किसी भी सेक्टर में देख लीजिए, चाहे हम सेंचुरी देखें हमारे यहाँ, या फिर हम टेम्पल Tourism देखें, या फिर क्यों ना हम किले महल बावड़ियाँ देखें, हर क्षेत्र के अंदर में आज Rajasthan अपने आप में एक अलग काबिलियत रखता है।
जी।
इतिहास तो हमारा गौरव रहा ही है ना। तो आज समय वो है कि जब दो साल हम बैठे थे और जब हम आज आए हैं तो एक इस तरीके का पैकेज बनाना चाहिए। और जो आपने कहा है it's good कि सच में ऐसा होना चाहिए कि अलग-अलग पैकेज बना के हमको देना चाहिए कि आने वाला जो टूरिस्ट है, क्योंकि किले महल तो फिर भी टूरिस्ट देखता है और देखता आया है, बट अगर आप अलग हटके आप विलेज के अंदर में ले जा करके और उन्हें वहाँ स्टे करवाते हैं, आप देशी उन्हें जो है अगर हम बोले तो चूल्हे की रोटी बनी हुई खिलाते हैं, तो शायद जो टूरिस्ट है वो और अट्रैक्ट होता है आपकी तरफ।
जी।
और ये समय की डिमांड भी है, क्योंकि अगर हमारे नेबर स्टेट को देखेंगे, राइट, तो वहाँ शायद वो लोग ये ये सब चीज़ कर चुके हैं, राइट।
जी। जी। अच्छा, एक और चीज है सर, क्योंकि कोरोना ने हमसे बहुत कुछ लिया है, तो एक अच्छी चीज यह कि पूरे विश्व पटल पर यह दिखा दिया कि हिंदुस्तान की संस्कृति सबसे बेहतर है। उसको अगर अपना लेंगे तो बहुत सी चीजें बदल जाएंगी। और Rajasthan एक तरीके से संस्कृत को अपने अंदर ही समा कर रखता है, तो उसको अगर हम बाहर ले आएंगे तो इससे बेहतर कुछ होगा नहीं। और यह काम है गाइड एसोसिएशन का कि वो जो पर्यटक आ रहा है उसको समझाए कि सर पत्थरों की दीवारों को देखिए, महल देखिए, यकीनन ये अपने आप में इतिहास है, लेकिन जो गांव बस्ती के अंदर रोटियां पकाई जा रही हैं, जो वहां की वेशभूषा है, वो भी यहां की संस्कृति है। मदन सिंह राजपुरा जी, गाइड पूरे तरीके से मिसगाइड हुए हैं इन 18 महीनों में, या पूरी तरीके से तैयार हुए हैं नई चीजों को एक्सप्लोर करके पर्यटक को पहुंचाने के लिए?
देखिए, आज ये कह रहे हैं कि शाम को मुख्यमंत्री जी की बैठक है। मैं तो भगवान से यही मांगता हूं कि वो बैठक हो रही है, वो धरातल पे लेके आए, जो भी वो मुद्दे या कोई चीज़ बनाते हैं उसको। हमेशा क्या होता है कि कोई ना कोई चीज़ एक बंद कमरे में बनाई जाती है नीति, और वो कागजों में ही ख़त्म हो जाती है। और मैं कहता हूं कि अगर उसको प्रॉपर तरीके से प्लेटफॉर्म पे लाया जाए और उसको लागू किया जाए और उसके ऊपर वर्क प्रॉपर किया जाए, तो मैं कहता हूं कि Rajasthan में हो सकता है कि पंद्रह परसेंट जो भाई साहब ने अभी बताया है, ये तीस परसेंट तक रेशो जा सकता है।
जी।
सबसे बड़ी प्रॉब्लम यही होती है कि हमारे क्या होता है कि आंकड़े हर चीज खाली किताबों में चलते हैं।
जी। नहीं जी नहीं सर, क्योंकि ये देखा गया कि जो गाइड थे, जितनी संख्या थी, उन्होंने अपना काम बदल लिया है, क्योंकि काम ही नहीं कर पाए। किसको गाइड करेंगे जब टूरिस्ट ही नहीं आएगा तो? क्या वो एसोसिएशन के साथ अभी भी जुड़े हैं?
ये बिल,
बतौर एसोसिएशन उनको एक बार, एक बार फिर से एकत्रित किया जा रहा है ताकि नए बूस्टर डोज के साथ उनसे काम लिया जाए?
बिल्कुल मैं बताना चाहता हूं आपको कि Rajasthan के गाइडों की एक अलग पहचान है, लेकिन इस कोरोना ने जिस तरीके से प्रहार किया है इस इंडस्ट्री के ऊपर, वाकई में बहुत अच्छे लोग जो इंडस्ट्री के अंदर थे वो इस इंडस्ट्री को छोड़ रहे हैं।
जी।
उनको वापस से नए सिरे से लाने के लिए मैं समझता हूं कि डिपार्टमेंट ऑफ Tourism को एक बहुत बड़ी मेहनत करनी पड़ेगी, क्योंकि कोरोना के समय के ऊपर यह कहा गया कि राहत पैकेज दिया गया, आप पाँच सौ रुपये, पंद्रह सौ रुपये का राहत पैकेज दिया है आपने, राज्य सरकार ने।
जी। जी।
मैं बहुत साधुवाद और धन्यवाद देता हूं कि आपने पंद्रह सौ रुपये का राहत पैकेज दे दिया है उनको डेढ़ साल के लिए। अब सोचिए कि वो बंदा इस इंडस्ट्री में रहेगा क्या।
जी। आप तंज कस रहे हैं, आप तंज कस रहे हैं सरकार पे कि पंद्रह सौ रुपए में जरा चला के देखिए डेढ़ साल में क्या होता है।
बिल्कुल मैं सही कह रहा हूं, आप मैं, आप आइए, मैं कहता हूं हमारी जगह आप आइए, आपको भी पता लगेगा कि ये दर्द क्या है।
जी।
और इसी वजह से छोड़ा है इंडस्ट्री को।
नहीं नहीं बिल्कुल सर, इस दर्द को समझते हैं और फर्स्ट इंडिया ने बार बार इस दर्द को उठाया भी है। निर्मल तिवारी जी हमारे साथ हैं। निर्मल जी, मुझे लग रहा है कि जो इस बार की पर्यटन नीति और जिसको मैं पढ़ रहा था, नई नीति है, ये शायद पहली बार ही ऐसा है कि गांव बस्ती वहां एकदम जो ग्रास रूट पर जो चीजें हैं, जो असल Rajasthan है, उस पर शायद फोकस किया गया, क्योंकि जब हम टूरिस्ट को देखते हैं वो आते अलग वेशभूषा में है, फोटो खिंचाते यहाँ की संस्कृति में है, और सबसे ज्यादा खुश भी तभी होते हैं जब वो या तो गांव के बीच में होते हैं या उस संस्कृति के बीच में होता है। अगर इसको Rajasthan कैश ऑन करता है तो फिर टूरिस्ट हब के तौर पर Rajasthan को वैसे भी पूरी दुनिया में एक अलग मुकाम है, वो और ज्यादा ऊपर होगा।
देखिए विजेंद्र, पर्यटन की कल्पना Rajasthan के बिना करना संभव ही नहीं है। अगर पूरे पर्यटन को, देश के पर्यटन को या पूरे साउथ एशिया के पर्यटन की बात करें या हम जिस भारतीय उपमहाद्वीप में रह रहे हैं अगर वहाँ के पर्यटन की बात करें तो वास्तविकता में जो पर्यटन है वो उसको Rajasthan ही साकार करता है। हम खुद, हमारी वेशभूषा, हम कहाँ रहते हैं, हम क्या खाते हैं, ये सब कुछ पर्यटन का हिस्सा है और यही सबसे बड़ा आकर्षण है। हालांकि आधिकारिक घोषणा तो कुछ देर बाद मुख्यमंत्री महोदय करेंगे ही, Ashok Gehlot जी अभी राज्य स्तरीय समारोह में मुख्य अतिथि भी हैं, लेकिन जिस तरह का जो सूचनाएं जो बाहर आई हैं, जो जिस तरह की जानकारी जो मिली है, सबसे बड़ी बात यह है कि मुख्यमंत्री खुद एक सबसे पहले तो Tourism App का लॉन्च करने जा रहे हैं।
जी।
ये ऐप ऐसा होगा जिसमें आपको सारे पर्यटन उत्पादों की जानकारी मिलेगी, आपको कौन सी बजट होटल है, किस तरह की होटल और किस लेवल की होटल चाहिए वो मिलेगा, आपको गाइड कैसे लेना है, आपको किस जगह जाना है, आपकी आइटनरी क्या हो, तमाम चीज़ें होंगी। उसके बाद जिस तरह से अभी कहा, अभी कौशिक साहब भी कह रहे थे, मदन सिंह जी ने भी कहा, सज्जन जी भी बोले, देखिए मुख्यमंत्री उद्योग संबल योजना की घोषणा सीएम करने जा रहे हैं थोड़ी बहुत देर में। इस घोषणा का सबसे बड़ा फायदा यही है कि पर्यटन उद्योग से जुड़े हुए जितने भी स्टेक होल्डर्स हैं वो 15 लाख रुपए तक का उनको इस तरह का ऋण उपलब्ध कराया जाएगा, जो बहुत आसान, जिसका जो ब्याज का चुकारा है वो बहुत आसान हो, उसमें जो ब्याज की दर है वो भी बहुत कम होगी और वो अपना जो, जो उसने खोया है, जो 18 महीने के अंदर जिसने पर्यटन के अंदर, उसको वापस पा सकेगा। लेकिन एक दूसरा पहलू देखिए विजेंद्र, जब हम चर्चा करने लगे और राजीव जी जैसे बहुत अनुभवी व्यक्ति यहाँ बैठे हुए हैं, हमारे सामने दो चुनौतियां हैं।
जी।
सबसे पहले तो ये कि हम जो पर्यटक हमारे यहाँ आता है उसको रोकें, हमारे यहाँ स्टे करें। सर्किट है, गोल्डन सर्किट है, दिल्ली आगरा जयपुर बना हुआ है, लेकिन हमारे यहाँ टूरिस्ट दिल्ली आता है, दिल्ली से यहाँ आया, सुबह आया, घूमा, शाम को चला गया। हमें क्या करना है, उसको यहाँ स्टे कराना है, नंबर एक। नंबर दो, हमारे पास जितने भी पर्यटन उद्योग हैं, क्योंकि हम तो हर सात कोस में हमारी बोली भाषा, हमारी पगड़ी का रंग, हमारी खान पान सब कुछ बदल जाता है, तो हमें ये जो हमारे जो रिच पर्यटन उत्पाद हैं उनको किस तरह से उन तक पहुंचाया जाए, इस सबको भी देखना होगा कि इसके लिए एक, एक, एक ठोस नीति आए।
जी।
और देखिए, पहली बार ऐसा हुआ Rajasthan के अंदर कि सौ से ज़्यादा बाघ हो गए हैं, एक सौ चार बाघ हमारे पास आज की डेट में है।
ठीक है।
हमारे पास एक एक करके चार टाइगर रिजर्व हो गए हैं। झालाना जैसा बहुत ही खूबसूरत लेपर्ड रिजर्व है, जवाई है, कुंभलगढ़ नया बन गया, रामगढ़ विषधारी, तो तमाम इस तरह की चीजें, झील है, न, नदी नाले हैं, तमाम हिल फोर्ट्स हैं हमारे पास। तो इन सबको कैश करने के लिए तमाम जो नीतियां आ रही है, मेडिकल Tourism की बात करें, फिजियोथेरेपी या रिफ्लेक्सोलॉजी सामने आई है, जिसमें देखा कि हाँ मॉन्यूमेंट पे आ रहा है आदमी, अगर उसको कोई किसी तरह की टूरिस्ट को समस्या है तो वहीं उसको ये भी चीजें मिल रही हैं।
जी। ठीक है, ठीक है निर्मल जी, ऐसा तो मुझे लगता है कि अब जब हम इस पर बात करें क्या नहीं है, तो मुझे लगेगा Rajasthan में कहीं कुछ नहीं ढूंढ पाएंगे, सब कुछ है हमारे पास। हर एक बिंदु पर बात करेंगे तो टूरिस्ट को आकर्षित करने के लिए सब कुछ है। साबिर खान जी, हेरिटेज होटल, इसमें शब्द ही बहुत बेहतरीन है, हेरिटेज होटल, जो हेरिटेज को संजोते हो।
क्या जो नई नीति है उसके जरिए हेरिटेज होटल्स जो नए आलीशान होटल्स हैं उनके मुकाबले सशक्त होकर खड़े होंगे? और क्या हेरिटेज होटल जब टूरिस्ट की पसंद है तो क्या लग्जरी होटल से ऊपर नहीं होने चाहिए?
सर, Rajasthan में बहुत हेरिटेज होटलें हैं, सब कुछ है। आप every hundred kilometre you go, the water is change, the language is change, the people is change.
ji.
बाकी उनको चलाने के लिए अच्छे लोगों की ज़रूरत है। हेरिटेज प्रॉपर्टी गवर्नमेंट की तरफ से बहुत है, लेकिन उनको यही पता नहीं उनको कैसे चलाना है, उनके लिए कैसे प्रमोट कीजिए।
जी।
आज आरटीडीसी की इतनी होटलें हैं Rajasthan में, लेकिन उनको वो तो वही एक फिक्स प्राइस लेके बैठे हैं उसको गवर्नमेंट की कि भाई आठ सौ रुपये में, हज़ार रुपये में, लेकिन उसको अंग्रेज को उसके अंदर फैसिलिटी क्या नीड है।
जी।
आज न्यू थिंग है, आज मैंने एक छोटा सा होम स्टे बनाया बुटीक, क्लाइंट को क्या रिक्वायर है, क्या नीड है, कोई समझ, वही पुरानी चीज़ वही सब कुछ लेके चल रहे हैं। आजकल छोटी छोटी चीज़ें होती है। आज क्लाइंट आता है, wifi is very important for him, toilet very important, clean toilet है। तो हेरिटेज प्रॉपर्टियों को उनको मेंटेन करना बहुत इंपॉर्टेंट है और उनको मेंटेन रखें तो बहुत बहुत Tourism आता है, आना चाहता है इंडिया, बहुत आएगा। अभी होप ख़त्म नहीं हुआ अपना, बहुत आएगा इंडिया में टूरिस्ट और आना चाहता है, वो वेट कर रहे हैं।
नहीं, आप ये कह रहे हैं कि हेरिटेज होटल की सुविधाएं हेरिटेज जैसी ही होती है।
जैसी है नहीं, जो गवर्नमेंट के हाथ में है वो नहीं है, प्राइवेट जो हैं वो कर रहे हैं। इसमें या तो स्टाफ चेंज हो,
अच्छा, आपको नेक्सस भी नजर आता है इसमें कि प्राइवेट होटल्स ओवरलैप करते हैं हेरिटेज होटल को?
they make more than that. The, I have a small homestay with the eight, uh, eight rooms, and I, I think I can make m-, more money than Heritage Hotel of Jaipur local, uh, RTDC hotel. I make more money. But you need to prove yourself what you can do, how client come, what make them to come to India, what make them to come to Jaipur, what make them to come Jaipur.
ठीक, Rajiv ji से इसका जवाब लेंगे क्योंकि वो आरटीडीसी के पूर्व। ji Sir, आपसे दो सवाल मेरे हैं। पहला सवाल तो ये कि आरटीडीसी क्या वर्तमान स्थिति में आपको फिजिबल दिखाई देता है या पूरे तरीके से निजी होटल्स के आगे बर्बाद हो चुका है? दूसरा एक और पूरक सवाल है सर। पूरक सवाल मेरा आपसे दरअसल यह है कि जब भी हम सरकारी होटल्स की बात करते हैं तो वो ऐसा होता है कि नियमों से सरकती सारी, मतलब कोई दूर दूर तक दिखाई नहीं देता। इनके पीछे का कारण क्या है? क्या आपको एक नेक्सस नजर आता है जो जानबूझकर इनको बर्बाद करता है?
आपने अच्छा सवाल पूछा और ये आम नागरिक के दिमाग में भी बहुत ये सवाल आता है। पहले जो आरकेडीसी का उसका मतलब समझने का कोशिश करिए, Rajasthan पर्यटन विकास निगम। तो पहले अभी जैसे भाई साहब बता रहे थे, जब जयपुर दिल्ली की यात्रा शुरू हुई और नया हाईवे बना वाया कोटपुतली बहरोड, तो सबसे पहले वहाँ पर मिगवे बनाया, वो आरकेडीसी ने बनाया। तो हमारा काम धीरे धीरे क्या होता जा रहा है, आरकेडीसी का काम या सरकार का एक फैसिलिटेटर का काम हो रहा है। पहले हम कोई उद्देश्य पूरा करें। अगर एक मिगवे बना 40 साल पहले, उसके बाद जो मिगवे चार महीने पहले बनेगा या 40 महीने पहले बनेगा, वो निश्चित रूप से उससे ज़्यादा सुविधा संपन्न होगा और वो ज़्यादा चलेगा।
जी।
लेकिन हमारा जो उद्देश्य था वो पूरा हो गया, क्योंकि हमने एक मिगवे बनाया, एक मिगवे डेस्टिनेशन शुरू हुआ और उसके बाद में वहाँ पे लगातार नए होटल बनने लगे। उसी तरीके से जैसे सिली सेट में आप जाओ, वहाँ पे आके किसी की प्रॉपर्टी थी, सरिस्का में बाद में प्रॉपर्टीज़ आई हैं। तो जो सरकार का काम होता है वो किसी स्थान पे जहाँ पे पर्यटन नहीं जाता हो, अनएक्सप्लोर्ड जगह हो, उसको भी शुरू करे। बर है, रतनपुर है, मुझे मालूम है किन किन जगहों पे पहले जहाँ कोई होटल नहीं थे, रेस्टोरेंट नहीं थे, वहाँ पे आके किसी ने पहल करी। आज निश्चित रूप से अगर दूसरे निजी क्षेत्र के लोग आगे आते हैं तो वो स्वागत योग्य है। Tourism बढ़ना चाहिए और ये, ये आने वाले समय के अंदर ज़्यादा से ज़्यादा सहभागिता निजी क्षेत्र की और सरकार की जब तक मिलकर नहीं होगी तब तक खाली सरकार के भरोसे Tourism नहीं बढ़ सकता।
जी। जी।
सरकार अच्छी नीतियाँ बना सकती है। हमारे जो Rajasthan में हमारे जो मारवाड़ी लोग हैं, राजस्थानी लोग हैं, उनमें उद्यमिता कूट कूट के भरी हुई है और निश्चित रूप से अगर अच्छी नीतियाँ बनती हैं तो आने वाले समय के अंदर Rajasthan का एक गोल्डन पीरियड आने वाला है।
जी। जी।
2022 और उसके बाद में Rajasthan में पर्यटन निश्चित रूप से तेज़ी से आगे बढ़ेगा। सरकार अपना काम कर रही है, हम अपना काम करें। जो टूरिस्ट यहाँ पे आए, पधारो हमारे देश हम बोलते हैं, वो सुरक्षित वापस जाए। तो अभी कोरोना के बाद में नए प्रोटोकॉल शुरू हो गए हैं।
लेकिन सर जी। ठीक है, लेकिन सर आप ये तो मानेंगे ना कि अगर सरकारी सेक्टर भी मजबूती से खड़ा रहेगा तो मोनोपोली नहीं होगी।
हाइजीन का ध्यान रखें।
आपने अच्छा कहा कि सर आरटीडीसी खुला, उसके बाद वहां पर प्राइवेट काफी ज्यादा होटल्स खुलते चले गए, Tourism बढ़ता चला गया, व्यवसाय बढ़ता चला गया, लेकिन इसका यह मतलब थोड़ी ना कि सर आरटीडीसी ही खत्म होता चला जाए वहां पर।
देखिए सर, नहीं देखिए सर, आके किसी को अब नई भूमिका निभानी चाहिए, मेरा मानना यह है। उनको इस प्रदेश की पैकेजिंग और मार्केटिंग के अंदर ज़्यादा ध्यान देना चाहिए। वो Rajasthan को बिलोंग करते हैं, वो एक छोटे होटल चलाने के लिए नहीं है, वो Rajasthan की इंडस्ट्री को किस स्तर पर लेके जा सकते हैं।
जी।
बर्लिन का फेयर हो, लंदन का फेयर हो, सिंगापुर का फेयर हो, वहाँ पर Rajasthan को रिप्रेजेंट करें।
जी।
Rajasthan के जो, जो प्राइवेट प्लेयर्स है उनको आने का मौका दे और खुद की जो प्रॉपर्टी है, जैसे पैलेस ऑन व्हील्स है, वो यूनिक प्रॉपर्टी उनके पास है, क्योंकि वो हम रेलवेज के साथ चलाते हैं।
जी।
मुझे मालूम है।
अच्छा, इससे इससे जुड़ी एक चीज मुझे ध्यान में आई, क्या ये मुमकिन है कि पैलेस ऑन व्हील्स, क्योंकि अभी बहुत ज्यादा एक्सपेंसिव होती है, लोकल टूरिस्ट के लिए बहुत मुश्किल होता है उसमें ट्रैवल करना, क्या उसके छोटे-छोटे पैकेज बनाए जा सकते हैं कि जो लोकल टूरिस्ट है वो भी उसका लाभ उठा सके?
देखिए, समय समय के ऊपर ये प्रयास किए गए हैं, प्राइवेट प्लेयर्स को भी मौका दिया गया है, लेकिन जैसा अभी निर्मल जी कह रहे थे कि इस प्रदेश में जो टूरिस्ट आता है उसका स्टे कैसे लॉन्ग करें, ये हम सबका उद्देश्य होना चाहिए।
जी। जी।
पैलेस ऑन व्हील्स में आप सात दिन तक घूमते हो, दिल्ली से शुरू होती है, बुधवार को दिल्ली जाके ख़त्म होती है और पूरा Rajasthan आप देख पाते हो।
जी।
तो पैलेस ऑन व्हील्स एक यूनिक प्रोडक्ट है और उसकी जो आवभगत है उसके कारण लोग Rajasthan आते हैं। एक बहुत ज़बरदस्त मेमोरी लोग लेके जाते हैं। एक बात और बहुत महत्वपूर्ण है, वेडिंग Tourism पे बहुत ध्यान देना चाहिए, क्योंकि Rajasthan में जो स्थान है, जयपुर है, उदयपुर है, जैसलमेर है, पुष्कर है, और उसकी वजह से डेकोरेटर है, एक बैंड बाजे बजाने वाला है, शहनाई बजाने वाला है, फूलों का काम करने वाले हैं, कितने लोगों को रोजगार मिलता है।
जी।
और इन इन इंडिया
इस नई नीति में शायद शायद शादी पर्यटन को बढ़ावा दिया जाएगा।
दिया जाना चाहिए। और Vijendra ji, in India weddings last longer, यहाँ पे डाइवोर्स कम होते हैं पूरी दुनिया के मुकाबले।
जी।
पूरी दुनिया से लोग आओ और Rajasthan के अंदर शादी करो, निश्चित रूप से सुखी होएगी। और जो एक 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 पिता के
ठीक है सर, लेकिन मैं तो इसका दूसरा पहलू अभी देख रहा था, जिस तरीके से कोरोना की गाइडलाइंस थी उसकी वजह से हाल ये था कि Rajasthan के जो कपल्स थे वो बाहर जाकर शादी कर रहे थे, क्योंकि यहाँ इस तरीके की बाउंडेशन थी, उसे काफी ज्यादा नुकसान हुआ है, लेकिन हो सकता है आने वाला वक्त और बेहतर हो।
अब 200 लोगों की सुविधा दे दी है, एक पिता के दिमाग में जो अपनी पुत्री के लिए जो एक कल्पना होती है शादी की, वो हाथी घोड़े, वो महल, वो किले और वो जो सुंदर लवाजमा है, वो Rajasthan के अलावा कहीं भी पॉसिबल नहीं है।
जी ठीक, जी,
तो Rajasthan is the world's best wedding destination, I can say.
शादी के आगे शाही जोड़ दें तो Rajasthan में ही मिलेगा।
बिल्कुल, डेफिनेटली।
ठीक है। सज्जन सिंह शेखावत जी, सर मार्केटिंग की आपको लगता नहीं है जरूरत है, क्योंकि जिस तरीके का हैंडीक्राफ्ट Rajasthan में तैयार होता है, अगर वो बेहतर तरीके से सरकारी सहायता से या सरकारी प्रोत्साहन के साथ विश्व पटल पर एक बार फिर से, ऐसा नहीं है कि उसकी छाप नहीं है, एक अमिट छाप है, लेकिन लोग धीरे धीरे चीजें सामने नहीं आती है तो भूलने लगते हैं, वो कंटिन्यू रहे और हैंडीक्राफ्ट उच्च स्तर पर पहुंचे, कुछ आप ही ऐसा सजेस्ट कीजिए।
जी बिल्कुल, ये सही बात है। हैंडीक्राफ्ट जो है, जैसे कि अभी बताया भाई साहब ने, शादी जो इवेंट है ये एक तरीके का एक एक नई आइटनरी ऐड होती है, और या फिर आप बोलते हो शाही जो है, इसके लिए पैलेस ऑन व्हील जो ट्रेन की इन्होंने चर्चा की उसके बारे में, तो ये सब चीज़ें एक Tourism को अट्रैक्ट करने के लिए है। लेकिन आप गौर से देखो, वही पुरानी बात दोबारा से कह रहा हूँ मैं, हैंडीक्राफ्ट जो है इसका प्रमोशंस भी ज़रूरी हैं, ज़रूर के, क्योंकि नहीं तो ये जो छोटे-छोटे हुनर हैं समय के साथ ख़त्म हो जाएंगे। अगर आप उनको प्रमोशंस तो आप कर ही रहे हैं, आप नीतियाँ बना रहे हैं, जैसे कि भाई साहब ने कहा कि वो नीतियाँ बनती हैं, ग्राउंड पे नहीं आती हैं, या फिर नीतियाँ जो चल रही हैं उसको आप उससे रिलेटेड कारीगर को आप संभाल नहीं रहे हो, आप उसकी सुध नहीं ले रहे हो कि उसका कैसा चल रहा है, क्या नहीं चल रहा है, कैसे आप उसका रखते हो, कुछ समझ में नहीं आ रहा है।
जी। जी।
ये सिर्फ अभी अपने आप में ही जो संघर्ष कर रहे हैं, क्योंकि एक तो एक ट्रेडिशन बन जाता है, किसी का काम है, फैमिली का वर्क है, तो उसकी मजबूरी समझ लो, बच्चों को सिखाना आ, समझ मजबूरी समझ लो, कुछ भी समझ लो, लेकिन ये जाता जा रहा है।
जी।
अभी अभी बात चली थी कि कई लोग यहाँ से अपना छोड़ छोड़ के काम चेंज कर रहे हैं गाइडों ने। गाइडों ने ही नहीं, बहुत से जो हुनर family work generation to generation कर रहे थे, उनकी न्यू जनरेशन ने प्रॉपर छोड़ दिया है वो काम।
जी। ठीक है, ठीक है निर्मल जी, इस पर आप कुछ कहना चाह रहे हैं और उसके साथ मैं ये भी ऐड ऑन करना चाह रहा हूं कि क्या हस्तशिल्प को जो मशीनी युग है वो खा रहा है, और दूसरा सवाल ये कि क्या गवर्नमेंट को ऐसा करना चाहिए कि जहां जहां की जो जो एक्सपर्टीज है उसको गवर्नमेंट अंडरटेक करे, उसको फिर एक अच्छा प्लेटफॉर्म देकर सेल आउट करो और उसका जो प्रॉफिट है वो उन कलाकारों में बांट दिया जाए, एक
आने वाले समय में ये लुप्त हो जाएगा ये।
मैं बहुत मैं बहुत जल्दी से अपनी बात खत्म करूंगा।
बीच में माध्यम बन जाए।
विजेंद्र देखिए, अब तक क्या होता है, ये पैलेस ऑन व्हील्स की हम बात कर रहे हैं, साल में 1600 से 1700 टूरिस्ट आता है, कुछ होटल्स में जाते हैं, कुछ हैंडीक्राफ्ट वगैरह, मतलब बहुत ज़्यादा उसको कवर नहीं करता ट्रैवल ट्रेड को वो।
ठीक,
और एक एक सर्टेन एक एक वो बना हुआ है कि इस जेंट्री के ही काम आ रहा है वो, उसको अपार्ट पैलेस ऑन व्हील्स हम बात करें हैंडीक्राफ्ट के प्रमोशन की, टूरिज्म के प्रमोशन की, तो देखिए एक बहुत अच्छी नीति अभी हम पिछले दिनों नितिन गडकरी साहब से मिला था जब वो दिल्ली मुंबई कॉरिडोर का निरीक्षण करने आए एक्सप्रेसवे का, एक बहुत अच्छी बात कही और मेरा सरकार से भी आग्रह है, और चूंकि राजीव जी भाई साहब बैठे हैं तो बात और पुख्ता तरीके से सरकार तक पहुंच सकती है।
ठीक है
उन्होंने एक बहुत अच्छी बात करी कि जो दिल्ली से मुंबई विश्व का सबसे बड़ा जो एक्सप्रेसवे है, हम उसको ऐसा प्लेटफॉर्म देने जा रहे हैं हमारे हॉकर्स को, हमारे वेंडर्स को, हमारे हैंडीक्राफ्ट से जुड़े हुए लोगों को, हमारे गाइड्स को, हमारे जितने भी टूरिज्म के जो उत्पाद हैं, प्रोडक्ट हैं, उसके चारों तरफ जो भी हब बन रहे हैं, इंडस्ट्रियल हब, उसमें उनको जगह दी जाए। वहां का जो उसके आसपास की जो कॉरिडोर है उसमें उसमें इस तरह के चित्र, इस तरह के व्यंजन, इस तरह के लिबास मिले जो उनको न केवल प्लेटफॉर्म मिले और सारी दुनिया जहां से जो भी लोग गुजरेंगे, चाहे वो एक अच्छा इंडस्ट्रियलिस्ट हो, अच्छा व्यापारी हो, अच्छा टूरिस्ट हो, कोई भी हो, वो देखेगा, निश्चित तौर पर उस उत्पाद का प्रमोशन भी होगा और उसको खरीदेगा भी, तो उनको रोजगार भी मिलेगा।
जी,
तो हमें सोचना यह है कि जहां ज्यादा क्राउड कवर होता है, हमारे जितने भी मेले त्यौहार हैं, हमारे जितने भी इवेंट्स हैं, ठीक है हम बर्लिन जाते हैं, हम आ, स्पेन हम पहुंच रहे हैं, वहाँ फितूर के अंदर उसमें भी जाते हैं, तमाम आईटीएम लंदन भी होता है, बहुत अच्छी बात है। हमारे यहाँ के ले जाने लगे हैं, पिछले दो तीन साल से ट्रेंड आया खासकर गहलोत सरकार में, कि वहाँ जो भी हमारा प्रतिनिधिमंडल जाता है उसके साथ हम लोग कलाकारों को, होटेलियर्स को, रिसोर्ट्स मालिक को, सबको लेके जाते हैं ताकि प्रमोट कर सके।
जी,
लेकिन सबसे बड़ा प्लेटफॉर्म कहाँ मिलेगा? बस स्टैंड्स पे। सबसे ज्यादा अच्छा प्लेटफॉर्म कहाँ मिलेगा?
ठीक बात है
हमारे जितने भी ग्रीन फील्ड एक्सप्रेस वे बन रहे हैं उनके चारों तरफ हम इस तरह की इंडस्ट्री विकसित करें जो हमारे प्रोडक्ट्स को ज्यादा से ज्यादा उनको प्रमोट कर सके। तो एक प्रमोशन की एक ऐसी सुव्यवस्थित नीति लाने की जरूरत है जो हमारे प्रोडक्ट को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचे, उसकी ज्यादा से ज्यादा रीच हो, क्योंकि ज्यादा से ज्यादा रीच होगी तो ज्यादा से ज्यादा लोग देखेंगे, लोग देखेंगे, उससे जुड़ेंगे, उसको पहनने की, उस वहाँ के व्यंजनों को खाने की, वहाँ घूमने की तमाम जो चीजें हैं, जो हमारे जो पर्यटन उत्पाद हैं उनका एक प्रॉपर प्रमोशन होगा।
जी,
इसके लिए Social media प्लेटफॉर्म्स और हमारा जितना भी जो ट्रैवल है, ट्रैवल इंडस्ट्री यानी उसके साथ ट्रैवल करने वाले जितना भी परिवहन के जो साधन है, चाहे वो एयरपोर्ट हो सकता है, बस स्टैंड हो सकता है, सारे ग्रीनफील्ड एक्सप्रेसवे के कॉरिडोर हो सकते हैं, सारे नेशनल हाईवे होते हैं, उनको सबको शामिल किया जा सकता है।
ठीक। और कहा जाता है कि अगर आपको एडवेंचर करना है तो जो निर्धारित रास्ता है उसको आप छोड़ दीजिए, फिर देखिए मजा आएगा। लोकल टूरिज्म भी अगर Rajasthan में बढ़ गया तो जितनी भी चीजों की हम बात करें बाय डिफॉल्ट वो बढ़ जाएंगी। तो लोकल टूरिज्म कितना बेहतर तरीके से बढ़ सकता है इस पर भी फोकस होना चाहिए। संजय कौशिक जी, होटल इंडस्ट्री तीन तरीके से काम करती है, उसमें से दो मुख्य है जो बहुत ज्यादा एक्सपेंसिव है, जिनका एक अलग तरीके की मार्केटिंग होती है। एक वो जो लोकल टूरिस्ट को कवर करती है और जो बहुत छोटे-छोटे होटल्स काम करते हैं और उसमें जो रोजगार है वो सबसे ज्यादा नजर आता है। तो क्या होटल इंडस्ट्री को खुद में एक बार फिर से रीडिजाइन होने की जरूरत है जो आम आदमी की जरूरतों को पूरा कर सके?
देखिए, जो होटल इंडस्ट्री की बात चली है तो मैं, हालांकि होटल इंडस्ट्री से मेरा डायरेक्ट ताल्लुक नहीं है, लेकिन मैं उसका हिस्सा हूँ, समझ लीजिए।
जी।
मेरे हिसाब से जो बात थी, मैं उनको निर्मल जी की बात को मैं आगे ले जाऊँ कि जो आ, अभी जब बात चल रही थी प्रमोशन की, तो प्रमोशन सबसे बड़ी चीज़ है। पहले मैं प्रमोशन की बात करता हूँ कि जैसे हाल ही मैं गुजरात गया था, गुजरात की गुजरात सरकार ने, गुजरात पर्यटन विभाग ने मुझे जयपुर से जयपुर हवाई जहाज सहित चार दिन की यात्रा का मौका दिया था। मैंने उनके बारे में ब्लॉग लिखे हैं, उनके बारे में बहुत सारी इन्फॉर्मेशन शेयर की है।
जी।
तो मैं जब गया था तो हमारे एक एसोसिएशन के अध्यक्ष हैं, उनसे मेरी बात भी, तो उन्होंने बोला हम मुख्यमंत्री महोदय से, तो मुझे लगता है 500 करोड़ रुपए का एक बड़ा हिस्सा सरकार को प्रसारण प्रसार प्रचार के लिए मिला है। तो उसमें ऐसे ब्लॉगर्स को, जो हमारे गुजरात के हमारे लोग जो पर्यटन के लोग हैं, उनको बुलाकर राज्य को दिखाया है। हम इंटरस्टेट Tourism जो है उसका बहुत ज़बरदस्त भविष्य है। अगर हम कहना जैसा कहना Social Media प्रमोशन है, आजकल ब्लॉगर्स हैं, टूर ऑपरेटर्स हैं, इन्फ्लुएंसर हैं, बहुत सारे लोग हैं, उनको बुलाकर उसको दिखाना चाहिए, जिससे आने वाले समय में क्या बहुत सारे लोग हैं जिनके लाखों फॉलोअर्स हैं, उनकी फोटोग्राफी फॉलो करते हैं, कोई उनके ब्लॉगर्स कर।
जी। जी। सर, Rajasthan में बहुत से ब्लॉगर ऐसे हैं, लेकिन समस्या ये है ना कि जब मैं Rajasthan Tourism को खंगालूंगा तो कुंभलगढ़ पर 500 वीडियो मिल जाएंगे, amer पर 500 वीडियो मिल जाएंगे, लेकिन जो हिडन है, अनएक्सप्लोर है, मुझे लगता है उसको एक्सप्लोर करने की जरूरत है, क्योंकि जब एक टूरिस्ट को नई चीज मिलेगी तो जाहिर है वो आकर्षित होगा। पुरानी चीजों को कितना एक्सप्लोर करेंगे सर?
मैं भी मैं भी उसी पे आ रहा था। अभी जो मुझे गुजरात में बुलाया था उन्होंने धोलावीरा, पाटन, मतलब ऐसी जगह है जहाँ कोई पहुंचता नहीं है, हड़प्पन सिटी, मतलब हड़प्पन एरिया का सिटी है वो, और करीबन चार हज़ार साल पुराना शहर है।
जी।
वहाँ मैं आज तक गुजरात कम से कम मैं पचास बार गया हूँ, लेकिन मैं वहाँ नहीं गया था। तो उन्होंने जो ऑफ बीट प्लेसेस हैं, जहाँ छोटी जगह है, जहाँ पर लोग कम पहुँचते हैं, उनको पर्यटन मानचित्र पर लाने की उनकी इतनी ज़बरदस्त स्ट्रेटजी है।
जी।
मुझे लगता है कि Rajasthan सरकार उसमें थोड़ी लैक कर रही है, उसको थोड़ा काम करना चाहिए और मुझे लगता है बहुत इंपॉर्टेंट है।
ठीक, उस पर ध्यान देने की जरूरत है। ठीक है महेश शर्मा जी, ठीक है महेश शर्मा जी, क्यों ना एक ऐसा पैकेज बनाया जाए कि ये पांच चीजें आप अपनी तय कर कर आए हैं, ये हम आपको दिखाएंगे, क्योंकि पहले से कई बार पैकेज डिजाइन होते हैं, पहले से ही डिजाइन करके ऑनलाइन वो आते हैं। एक ऐसा एक्सप्लोर कराया जाए जो होता है ना कि buy one get one free, buy five one free, तो उस एक में किसी विलेज को ऐड किया जाए, वहां की लोकल संस्कृति को ऐड किया जाए और सरकार से उसको सपोर्ट मिले। जो पर्यटक वापस जाएगा और जो चीज उसने नहीं देखी होगी, जाहिर है वो उसका भी प्रमोशन करेगा और उसके बाद जब वो आएगा तो उस चीजों को एक्सप्लोर करेगा। आपको लगता नहीं एक ऐसा भी डिजाइन होना चाहिए?
बिल्कुल होना चाहिए और ये समय की डिमांड है। जैसा भी आपने कहा कि ब्लॉगर लोग जो हैं, मैं बताता हूं आपको कि जो आप पैकेज की बात कर रहे हैं, अगर पैकेज में हम लोग देखते हैं तो जयपुर के एक एग्जांपल ले लेते हैं। जयपुर से आप 110 किलोमीटर आगे चले जाइए, विराटनगर है, आप कोई भी चीज़ उठा के देख लीजिए, वहाँ पे आपको 5000 साल पुराना भगवान कृष्ण के समय का जो है इतिहास वहाँ मिल जाएगा, राइट।
जी।
वहीं पे सम्राट अशोक का भी आपको इतिहास मिल जाएगा। तो ये सब चीज़ दुनिया के सामने लाने का समय अब आ गया है, राइट। और मैं आपको बताता हूँ, एक छोटा सा जो मैंने अभी चेंज देखा है, मैं thanks कहूँगा टूरिज्म डिपार्टमेंट को, डायरेक्टर सर को, जो डायरेक्ट अगर हम लोग बात करें इंस्टा पे, तो आज वो इस तरीके से प्रमोट कर रहे हैं कि हर दिन कुछ ना कुछ नया ऐड वो कर रहे हैं। तो ये जो चेंज मैंने भी पर्सनली जो है वो देखा है और शायद ये बहुत अच्छा बदलाव है। तो जिस तरीके से वो कर रहे हैं उसी तरीके से अगर वो नए लोगों को अपने साथ ऐड करते हैं और नए नए पैकेजेस बनवाते हैं, कुछ इवेंट्स करते हैं, तो it's very good for the tourism of Rajasthan.
जी ठीक, हम्म,
Vijendra, एक बात मैं बीच में कहना चाहूंगा। देखिए, आज अभी जब सीएम का जो कार्यक्रम चल रहा है उसमें एक एक्सपीरियंशियल टूरिज्म यानी अनुभवात्मक पर्यटन की नीति को भी उन्होंने या तो जारी कर दिया होगा या करने जा रहे हैं।
ठीक है।
इसमें सीधे तौर पर यही है, जैसा संजय कौशिक जी ने कहा और भाई साहब राजीव जी ने भी कहा, महेश जी भी बता रहे हैं, इसमें जो भी पर्यटक आएगा उसको इस बात का मौका दिया जा रहा है कि उसका अनुभव कैसा रहा, उसने यहाँ का व्यंजन, उसने यहाँ का लिबास, यहाँ की संस्कृति, यहाँ के लोक नृत्य संगीत
निर्मल जी आपने कहा, और ये देखिए पर्यटन नीति का लोकार्पण यहां पर हो रहा है, शुरुआत यहां पर हो रही है, शुभारंभ हो रहा है।
तमाम जी।
पर्यटन मंत्री गोविंद सिंह डोटासरा हैं, सीएस निरंजन आर्य मौजूद हैं, मुख्यमंत्री Ashok Gehlot मौजूद हैं। यह पर्यटन नीति उम्मीद कीजिए कि Rajasthan को विश्व पटल पर एक बार फिर से सिरमौर बना दे।
वर्ष फ्रेंडली बनाया गया है कि बाहर से आने वाले
Rajasthan सिरमौर रहा है और जितनी विविधता Rajasthan में मिलती है उतनी विविधता आपको किसी भी प्रदेश में नहीं मिलेगी।
किसी के पेइंग गेस्ट बन सके।
बस जरूरी है उसको एक्सप्लोर करने की, और यह सिर्फ सरकार की जिम्मेदारी नहीं है, यह हर डिपार्टमेंट की जिम्मेदारी है, हर राजस्थानी की जिम्मेदारी है कि उसके आसपास क्या एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी है वो उसको शेयर करे, Social media platform पर शेयर करे, छोटे छोटे क्लिप बनाकर सरकार के साथ शेयर करे, अपने दोस्तों के साथ शेयर करे, अपने रिश्तेदारों के साथ शेयर करे, क्योंकि जब आप उस अनएक्सप्लोर्ड चीज को एक्सप्लोर करेंगे, लोगों के सामने लाएंगे, तो फिर एक व्यापक पर्यटन व्यवसाय उत्पन्न होगा, मजबूत होगा, जिससे आपको भी फायदा होगा।
अनुभवात्मक एक्सपीरियंस प्रदाताओं पर्यटन विभाग द्वारा पर्यटन नीति 2020 के तहत नए अनुभवों से की बढ़ती मांग को देखते हुए निजी हितधारकों द्वारा रोमांचक व नवाचार आधारित पर्यटन उत्पाद उपलब्ध करवाए जा रहे हैं। इस नीति के अनुसार अनुभवात्मक पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए सभी सर्विस प्रोवाइडर्स के प्रमाणीकरण हेतु दिशा निर्देश तैयार किए जा रहे किए गए हैं। मान्यता प्राप्त सेवा प्रदाताओं को विभाग के ट्रैवल मार्ट में निःशुल्क भागीदारी दी जाएगी और विभाग की वेबसाइट पर भी इसे प्रदर्शित किया जाएगा।
इसके बाद विभाग द्वारा जारी की गई नीतियों, योजनाओं एवं दिशा निर्देशों के संग्रह के रूप में एक कंपेंडियम तैयार किया गया है, जिसका विमोचन राज्य सरकार द्वारा वर्ष 2020 में Rajasthan पर्यटन नीति की घोषणा की गई थी। नीति की पालना में कुछ योजनाओं, नीतियों का राज्य सरकार द्वारा अनुमोदन किया जा चुका है। इस कंपेंडियम में सरकार द्वारा अब तक जारी निम्न योजनाओं का संग्रह किया गया है। भविष्य में समय समय पर जारी होने वाली नीतियों, योजनाओं और दिशा निर्देशों को इस कंपेंडियम में शामिल किया जाता रहेगा। मैं माननीय मुख्यमंत्री महोदय से आग्रह कर रहा हूं कि वो कंपेंडियम का नवीन प्रचार पुस्तिकाओं का लोकार्पण विमोचन मैं आग्रह कर रहा हूं सम्मानित मंच से। Rajasthan के व्यंजन और Rajasthan के हर शिल्प का अमूर विरासत। ओके। इसके बाद यूनेस्को के साथ चल रही अमूर धरोहर संरक्षण परियोजना के अंतर्गत पश्चिम Rajasthan के पारंपरिक संगीत की सीडी का विमोचन। बारह सीडियां इस तरह की तैयार की गई हैं और कलाकारों ने पारंपरिक गीत संगीत का यूनेस्को द्वारा डॉक्यूमेंटेशन किया गया है और जिससे इस पारंपरिक संगीत को आगामी पीढ़ियों तक हम सुरक्षित रख सकें। नहीं, क्यों? ये तो इनकी गलती है, ये दे नहीं रहे हैं।
तो तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं विश्व पर्यटन दिवस पर नई पर्यटन नीति Rajasthan के लिए और उसका शुभारंभ मुख्यमंत्री Ashok Gehlot कर रहे हैं। गांव बस्ती से लेकर शहरों की चकाचौंध Rajasthan में सब देखने लायक है, क्योंकि गांव के अंधेरे में चूल्हे पर पकती रोटी भी पर्यटक को आकर्षित करती है और शहरों में, जयपुर में मॉन्यूमेंट पर सजी लाइटें भी पर्यटक को आकर्षित करती है।
भारतीय डाक Rajasthan पर्यटन की थीम पर बनाए गए नौ विशेष आवरणों का विमोचन करने का आग्रह।
ऊंटों की गाड़ियां भी Rajasthan में आकर्षित करती है। और इसके साथ साथ
मैं आ, बताना चाहूंगा कि यूनेस्को विश्व विरासत स्थल थीम पर कवर का विवरण दिया गया है, जिसमें Rajasthan के छह पहाड़ी दुर्ग चित्तौड़गढ़, कुंभलगढ़ दुर्ग, रणथंभौर, गागरोन, amer दुर्ग, जैसलमेर दुर्ग, परकोटा शहर जयपुर, जंतर मंतर जयपुर, कालबेलिया नृत्य अमूर सांस्कृतिक विरासत और केवला देवी राष्ट्रीय उद्यान भरतपुर।
इसके बाद Rajasthan के व्यंजन व्यंजनों पर कवर है, जिसमें राजस्थानी थाली, कचौरी, पकौड़ी, मिर्च, मिर्ची बड़ा, मालपुआ आदि का। हाँ बस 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 हो गया।
नई पर्यटन नीति लागू की जा रही है, थोड़ी देर में हम आपको बताएंगे इसमें प्रमुख बिंदु कौन कौन से हैं और जो हमारे डिबेट का हिस्सा रहे हैं उनमें से किन बिंदुओं पर मुख्यमंत्री ने सहमति के बाद उनको लागू कर दिया है।
भारतीय डाक द्वारा Rajasthan पर्यटन की थीम पर बनाए गए इस अवसर पर हमारे बीच मौजूद हैं।
पूरे Rajasthan की नजर है क्योंकि लाखों की संख्या में लोग हैं जो सीधे पर्यटन से जुड़े हुए हैं और रीढ़ की हड्डी Rajasthan में पर्यटन है। बेहद खास पैनल हमारे साथ मौजूद हैं, एक बार फिर से उनका रुख करते हैं। निर्मल जी, आप कुछ कह रहे थे जो चीज अधूरी रहेगी और जो इस पर्यटन नीति में लागू किया गया आपको लग रहा है कि वो Rajasthan की उम्मीदों को पूरा कर पाएगा?
बिल्कुल विजेंद्र, देखिए नाइन कवर्स अलग अलग जारी किए गए हैं जिसमें एक एक छोटी छोटी चीज को भी उठाया गया पर्यटन उत्पाद के तौर पर, चाहे वो धार्मिक पर्यटन हो, चाहे से वो ग्रामीण पर्यटन हो, मेडिकल Tourism हो, एडवेंचर एडवेंचर Tourism हो, वाटर स्पोर्ट्स है, तमाम सारी चीजें हैं।
जी,
लेकिन जिस पे मैं वापस लौटना चाहूंगा वो है अनुभवात्मक पर्यटन। यानी कि अगर आप Rajasthan आए, हमारे किसी भी पर्यटन उत्पाद के आप संपर्क में आए, आप किसी भी जगह घूमने गए, आपको कोई वाइल्ड लाइफ दिखी है, आपको कोई मॉन्यूमेंट दिखा है, किला, बावड़ी, महल, कुछ भी, लोक संगीत वाद्य सभी, तो उसको आपको Rajasthan पर्यटन के अभी जिस तरह से अतुल्य भारत के साथ Rajasthan पर्यटन ने पैचअप भी किया है कि दोनों ने अनुबंध किया, आपस में एक दूसरे का प्रमोशन करेंगे, तो आप अपने अनुभव को शेयर कीजिए उन Social Media प्लेटफॉर्म से आकर के।
जी
आपको बताना होगा, अगर आप amer गए तो amer में आपको क्या अच्छा लगा, क्या अंबिकेश्वर मंदिर अच्छा था, मावठा ठीक था, मानसिंह महल ठीक था, या बारादरी आपने देखी, या फिर शीश महल, या पीछे आप सागर में गए, तो तमाम चीजें आपको, बिहारी जी का मंदिर कैसा लगा, पन्ना मीणा का कुंड क्या था, तो तमाम बातें आपको बतानी पड़ेंगी। और जब आप ये सब बातें बताएंगे तो आज जैसे राजीव जी भाई साहब, इनके फॉलोअर्स हजारों में, लाखों में हैं Social Media के ऊपर, तमाम जहां डिग्निटरीज बैठे हैं सबके अलग अलग फॉलोअर्स हैं। तो सब मैं मेरे Social Media हैंडल पे डालूंगा तो मेरे साथ जितने भी जुड़े हुए हैं, चाहे वो इंस्टा पे जुड़े हों, Twitter पे, Facebook, तमाम जितने भी तरह माध्यम है, तो उन तक वो सारी बातें पहुंचेंगी और मैं अपने अनुभव को अपनी तरह से शेयर करूंगा, यानी अच्छा बुरा खट्टा मीठा सब उसके अंदर होगा। ये आज का जो जो पर्यटन नीति के जो भी अलग अलग योजनाएं और नीति के फोल्डर्स जो सीएम ने अभी विमोचित किए हैं, जिनका लोकार्पण किया है, उसमें ये सबसे बड़ा Tourism है, यानी एक्सपीरियंशियल Tourism, अनुभव अनुभवात्मक पर्यटन, आपको अपना अनुभव शेयर करना होगा। तो ये मेरे को लगता है कि आने वाला जो समय है, खासकर क्योंकि जैसे जैसे सर्दी नजदीक आएगी वैसे वैसे पर्यटन बढ़ेगा, और चूंकि कोविड में आ, बड़ी कृपा रही है Rajasthan के ऊपर कि बड़ा मुश्किल से एक दो एक दो केसेस हैं, वो भी ईश्वर ने चाहा तो बहुत जल्दी खत्म हो जाएंगे।
जी। जी।
और जिस तरह से पूरी टीम बैठी है, हर तरह के स्टेक होल्डर्स यहाँ पर बैठे हैं, तो उनको पता है किस तरह से इंडस्ट्री को आगे ले जाना है। तो उम्मीद ये की जा रही है जैसे जैसे सर्दी आएगी, जैसे जैसे नवंबर दिसंबर हमारे नजदीक आता जाएगा, वैसे वैसे पर्यटन और रोमांचित होगा और पल्लवित होगा।
जी ठीक है, ठीक है, ठीक है। राजीव अरोड़ा जी, आप क्योंकि जौहरी भी हैं और बहुत बारीक नजर रखते हैं आप, तो एक लाइन आई थी, आओ साथ चले। आपको लगता है कि पर्यटन नीति में बस इसको लागू कर दे, आम आदमी से लेकर सरकारी ब्यूरोक्रेट्स के उच्च स्तर के, के साथ चलते हैं, Rajasthan को एक्सप्लोर करते हैं, तो इससे बेहतर कुछ नहीं होगा और इससे बेहतर नीति नहीं होगी।
निश्चित रूप से अगर सरकार ये ठान ले कि पर्यटन के माध्यम से इस प्रदेश को आगे बढ़ाना है तो सबको साथ चलना पड़ेगा। मैंने आज सवेरे ट्वीट करा था World Tourism Day पे कि जो ज़िंदगी है वो किताब की तरह है, और अगर आपने Tourism नहीं करा, अगर आप बाहर नहीं निकले तो आपने खाली किताब का एक पन्ना पढ़ा है, खाली जयपुर के बारे में पढ़ा है। जब बाहर जाके देखो तब आपको किताब पढ़ने को मिलेगी पूरी दुनिया के बारे में। और मेरे ख्याल से जब तक हम बाहर नहीं जाएंगे, और जो टूरिस्ट यहाँ से आके जाता है वापस, वो सबसे बड़ा एम्बेसडर होता है, वो आपकी सबसे ज़्यादा बात बाहर जाके करता है। आने वाले समय के अंदर निश्चित रूप से बात सही करें निर्मल जी कि एक्सपेरिमेंशियल जो Tourism है वो इतना इंपॉर्टेंट है। अभी कुछ दिनों पहले डायरेक्टर Tourism, मेरे यहाँ भी मेरा म्यूजियम एक आम्रपाली म्यूजियम, वो वर्ल्ड का सबसे बड़ा कलेक्शन है ट्राइबल ज्वेलरी का, सिल्वर में गोल्ड में, वो देखने के लिए आए थे और चाहते थे कि इसको हम इंस्टाग्राम के ऊपर प्रमोट करें।
जी
हमारे इंस्टाग्राम पे सही बता रहे हैं, मेरे आम्रपाली के इंस्टाग्राम पे तीन चार पाँच लाख फॉलोअर हैं। तो अगर इस तरीके से अगर हम शेयर करेंगे और उस पर ब्लॉगर्स लिखेंगे जैसे संजय बता रहे हैं, उनको अगर हम साथ के अंदर जोड़ेंगे तो निश्चित रूप से आने वाले समय के अंदर एक नई ऊंचाई के ऊपर ऐसा
सर, YouTube पे बहुत ज़्यादा ब्लॉगर्स हैं, ब्लॉगर्स हैं, उनको प्रोत्साहित किया जाए कि आप एक्सप्लोर कीजिए, जिसका बेहतर वीडियो होगा उसको सरकार प्रमोट करेगी।
जी एग्जैक्टली, बिल्कुल ये करना चाहिए। और जैसे जो शाम के समय आप जयपुर की जो खूबसूरती नज़र आती है जब हम गुलाबी शहर के अंदर जाते हैं, उसको देखने के लोग आते हैं। और हमारे जो त्यौहार हैं, जयपुर की दिवाली और जयपुर के मकर संक्रांति, अगर हम इन, इन दो को भी बहुत प्रमोट करें तो कितने लोगों को हम आमंत्रित कर सकते हैं।
जी।
और Tourism सीज़न को अक्टूबर एक, एक अक्टूबर इकतीस मार्च से आगे बढ़ाना होगा।
जी ठीक
हमको कोशिश करनी पड़ेगी कि अप्रैल मई जून के अंदर भी जो हमारे साथी हैं, जो होम स्टे चलाते हैं, जो होटल चलाते हैं, उनको टूरिस्ट मिल सके, उसकी संभावनाएं हैं।
जी ठीक ठीक है सर, जी
इतना बड़ा फेस्टिवल्स होते हैं यहाँ पे, बुक फेस्टिवल होता है, लिटरेचर फेस्टिवल होता है, ऐसी चीज़ों को बढ़ाने की आवश्यकता है।
ठीक ठीक है सर, बहुत बहुत शुक्रिया तमाम मेहमान हमारे साथ जुड़े। और Rajasthan वो है जिसमें शेखावाटी, ढूंढाड़, मेवाड़, मारवाड़, रेतीले धोरे, नदियां, पर्वत पठार, यहाँ सब कुछ तो है। उसको एक्सप्लोर कीजिए, उसको मजा लीजिए और उसको ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचाइए। Tourism को असल बूस्टर डोज यही है। इस प्रोग्राम में फिलहाल इतना ही। नमस्कार।